हाँ तो मेरे प्यारे बच्चो मैं निल कुमार वस्ती भोपाल से आपके लिए कॉडिनेट केमिस्ट्री का बहुत अच्छा लेक्चर आपके लेक्चा आया हूं बच्चो और कॉडिनेट केमिस्ट्री हमें जन्नी आगे बढ़ती जा रही है और जो बच्चे जो पढ़ते ज जा रहे हैं वो लगातार मुझे बताते जा रहे हैं कि सर अच्छा लेक्षर चल रहे हैं ठीके पुछ अब मिठाई के साथ नमकीन्त होते ही हैं अपनों जानते हैं इस बात को उनकी प्रवा हमें करनी नहीं है तो बच्चो बैलेंस बॉंट ट्योरी का जीरो वन मैंने आपको दिया लेक्चर जिसे मैंने आपको दिया कि इलेक्टो केमिकल सीरीज कैसे अबन याद करते हैं इन बहारों सचिन आपने याद कर लिया होगा इन बहारों सचिन कल से फूल नहीं उतरे नशा हुआ गलीमें अमुनिया पीकर इन बहारों सचिन कल से फूल नहीं उत्रे नशा हुआ गली में अमोनिया पीकर ठीके तो इस पकार से आपने उसको यातिया उससे हमें क्या मिला उससे हमें strong field legends और big field legends हमें मिले उससे हमें क्या मिला strong field legends से पता चला कि inner का जो d orbitals है वो खाली होगा पेरिंग होगी और जो big legends है उससे पता चला कि inner गड़ी अर्फडल खाली नहीं हो पाएगा तो sp3 d2 या sp3 d hybridation बनेगा तो बच्चों चलो अपन यहां पर balance bond theory का जो second lecture है उसमें अपन balance bond theory applicable in coordination number six compounds coordination number six compound जिनमें coordination number 6 होगा उनके लिए balance bond theory कैसे अपला होगी वो हमें करना है क्योंकि हमने बच्चों coordination number four हमने कर लिया था coordination number six compound से पहले example हम इसमें example करते जाएंगे यह जो number one example हमारा है वो number one example किसका होगा बच्चों वो number one example हमें मिलेगा वो मिलने वाला है f e f 6 और minus 3 चलिए तो f e f 6 minus 3 में अब हम लगा रहे है coordination number six के इस balance bond theory के coordination number six के सारे components हम इस लेक्चर में करने वाले हैं फिर उसके बाद हम क्या करेंगे उसके बाद इनके questions हम अपन देखेंगे ठीके कुछ drop x हम balance bond theory की देखेंगे खतम हो जाएगी ठीक है बच्चो चलिए f e f 6 minus 3 में हम देखते हैं सबसे पहले हमें oxidation state निकालना है x minus 6 बराबर minus 3 तो x बराबर हो जाएगा minus 6 यहां जाएगा तो plus 3 में इस oxidation state यहां पर आपको कितनी मिलने वाली आपको 3 मिलने वाली है फ्लोराइड की मानस 1 होती है तो x minus 6 बराबर बच्चो जाएगा हमारा plus 3 तो अब आपके iron कई दी है तो सबसे पहले आपको मैंने याद करवाया था क्या याद करवाया सक्टिव करमन फीको नीकोजल यह मैंने आपको 3d6 याद करवाई 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 मैंने आपको बता है कि जो आरन का जो अटामी नंबर है बच्चो वह 26 हमें मिलेगा तो आयरन हो गया अटामी नंबर 26 मीस हो गया 3D6 and 4S2 यहां पर देखिए आरन का उक्सिटिशन से अभी अपन निकला प्लस 3 तो हम आप तीन एक्ट्रो निकालने हैं दो यहां से निकले एक यहां से निकला तो आयरन इदी हम प्लस 3 लेते हैं तो इसका अगर से यहां पर इसके एलेक्ट्रोनिक अन्फुकेशन हमरे चलेंगे हमें देखना है कि जो फ्लॉराइड जो लाइजेंट है यह वाला वीक है कि स्टॉंग है तो हम जाते हैं बीक फिल्ड लाइजेंट्स में आएगा बच्चो तो पेरिंग कोई पेरिंग यहां पर नह प्रसन कम होगा एनर्जी कम बढ़ेगी इसलिए नहीं होगी यह नहीं होगी झाल क्यों जाल published नहीं होगी तो मीद पेरिंग यह क्योंने होगी जब एनरजी कम होगी तो अनपेल लेक्ट्रॉंस नीचे आपको मिलेंगे सीफटी में स्पाइंट को पर रिपीट करेंगे 1, 2, 3, 4, and 5 4S मैंने ले लिया 4P के आपके तीन है बच्छो 1, 2, 3, 4, and 5 हो गया हमारे पास 6 लाइजेंट से देखिए बैलेंस बांट टियरी के रही है कि जितने लाइजेंट से उतने ही हम्टी आपड़ आपके पास यहां पर होना चाहिए मेरे पास 1, 2, 3, 4 है क्योंकि पेरिंग यहां पर नहीं हो पा रही है क्योंकि वीक लाइजेंट से तो मुझे 6 चाहिए इसके जो यहां पर 5 होंगे इसके 5 हम यहां से मैंसे 2 इसके हम ले लेंगे बच्चो तो यहां पर यह 2 यह हो गए तो देखिए आप यहां पर टोटल आपको जो मिलने वाले हैं वो मिलने वाले हैं 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो आप बोलेंगे यह SP3 D2 hybridization आपको मिल जाएगा 3, 2, 5, 1, 6 यह जो SP3 D2 hybridization आपको मिला बच्चो तो यहां पर जो F6 है यह क्या करेंगे यह SP3, D2 एक के नहीं 6 is 1, 2, 3, 4, 5 and 6 सबका SP3, D2 SP3, D2 आपको मिलेगा यह जो fluoride जो आयांस है यह fluoride आयांस क्या करेंगे यह यहां पर अपने लोन पर फेलेक्टोंस किसको दे देंगे यह अपने लोन पर फेलेक्टोंस दे देंगे इन hybridized orbitals को और यह जो hybridized orbitals को जब अपने लोन पर फेलेक्टोंस दे देंगे तो हर एक का नाम SP3, D2 होगा और सब इस पकार से bond बन जाएगा तो पहला पैंट हम इसमें बोलेंगे कि इसमें स्पी 3D2 मिल रहा है दी बाहर वाला है तो हम इसको बोलेंगे आउटर और्विटल कॉंप्लेक्से जई यह यह बोलेंगे हम इसको सेखन यहां पर 5-1 पर लेक्टोंस है इसलिए यहां पर 5 वन पर लेक्टोंस तो जब अनपर लेक्टोंस यहां पर हैं बच्चों तो क्या हो जाएगा यहां पर यह पेरा मगनेटिंग नेच्छस तो इसे पेरा मेंगनेटिक नेचर SP3D2 है तो Octahedral in structure Octahedral हो जाएगा और इदि हम Mu की बात करें तो Mu बराबर हो जाएगा root N N plus 2 means N बराबर 5 है 1, 2, 3, 4, 5 तो आप N बराबर 5 कर दीजिए 5, 5 plus 2 5 plus 2 10 10 into 550 means root 50 यह इसका Magnetic Moment आपको मिलेगा Magnetic Moment आपको Mu बराबर root 50 मिल रहा है क्यों क्योंकि N में इस number of unpaid lactose है unpaid lactose यहाँ पर 5 है 1, 2, 3, 4, 5 तो 5 plus 2 क्या हो गया 5 plus 2 5 plus 2 7 7, 5 जाब 35 तो root 35 हो जाएगा ठीक है तो Magnetic Moment यहाँ पर root 35 आपको मिल जाएगा तो इस पकासर यह पहला एक्जामपल Coordination No.6 Compounds का इसको आप उतारीए उसके बाद अपन चलते हैं बच्चो Second Example में ठीक है इसका Second Example अपन देखते हैं कि इसका Second Example क्या है चलिए मिटा दूँ मैं आपको ठीक है चलिए मिटा दे रहा हूँ पंच्चो त्रीफोर चलिए आपको बन गया तो मैं इसको मिटा देता हूँ अब अब अपन Second Example में इसके Example करना Coordination No.6 में किस पकास से हमारा Balance Bound 3 आ रही है अब अब अपन Second Example में जो आपन चलते हैं तो वह हमारा Fe Fe Cn Whole6 माइनस 3 इसको अपन दूसरे Form में भी लिसकते हैं बच्चो इसको अपन लिसकते हैं आप माइनस 3 है तो क्ये चरी कर दो क्योंकि प्लस हो जाएगा Fe हो जाएगा इसको अपने सक्टिव कर्मन फी को निकोजर पड़ा आइरन काटामी नमबर 26 आप देखते हैं 3D6 and 4S2 यहाँ पर जब आपन X-6 व्रावर मानस 3 करेंगे तो X बरावर क्या हो जागा यहाँ पर भी आपको 3 मिल जाएगा मिंस और आपको 3 है तो Fe प्लस 3 में आप कैसे निकालेंगे दो आप यहाँ से निकाले एक यहाँ से निकाले 3D5 and 4S0 4P0 हो जाएगा और यहाँ पर जाएगा आपका 4D0 अब हम यहाँ पर देखते हैं जो सानाइड है यह स्टॉंग लाजेंट यह भीक लाजेंट है तो मैंने बताया आपको याद कर भाया इन भारों सचिनकल से फुल नहीं उत्रे नशा हुआ गली में मुनिया पीकर इंडीपेंडेंट होगे कनाडा और कोलंबिया कनाडा में मैंने सियर मता है要 किस में आरा बच्टो इस को इस उन फिलडेंट में तो स्विश्कार में उसी से आपका स्ट्रांग फिलड लाजेंट में जब सीए खोयी सी न मांस स्ट्रांग का लाजेंट में यह पर आ रहा है सिन मानस स्टॉंग फिड लजेंड में आ रहा है तो पेरिंग होगी डेफिनिटली जैसी इसके पास में आंगे डी अव्डल में तो क्या करेंगे पेरिंग करेंगे यहां पर हमने डी अव्डल ले लिए 3d5 में 12345 ले लिए सिन मानस साइंस इसके पास पहुंचे पेरिंग शुरू हो गई लक्टॉन का रिपर्स होगा पेरिंग शुरू होगई जैसी यहां पर पेरिंग होगी बच्चो तो क्या बन जागा यहां पर दोगो 12345 12345 एक पेरियां बन गया जोगो फाइब टू और टू और वन यहां हो गया है कि यह आपके 3D आपटल से 4S आपका जीरो है यहां पर 4P भी यहां पर आपका जीरो है तीन आपटल इसके है हो मेनी लाइजेंट्स आर कमिंग विद इस CMA सेंटल मेटल इटम कितने लाइजे इसलिश्टक्स इसलिश्टक्स टूर्चीं सेंटल मेटल इटम तो सीग जए जो, अमुक्तर नापका जोड़ जाएंगे तो जब यहां पर जोड़ जाएंगे। और आपको यहां पर यह मिल जाएगा डिटो एस्पी त्री आपड़ाइशन वान टू त्री फोर फाइव और सिक्स यह आपके तीन यहां पर अलग हो जाएंगे यह पर आपको दो इलेक्ट्रोंस यह मिल गए दो यह आपको ऐलेक्ट्रोंस मिल गए एक यह लग हो गे जीटो एक लिटो एस्पी धरी अंदर के दो डी एक एसो तिन पी क्योंकि 6 तो है, तो 6 ही तो मिलेंगे 3, 4, 5, 6 D2 SP3 hybridization मिल जाएगा हमे अब जो CN-Science है बच्चो यह जो 6 जो CN-Science है Those are gives loan-proof electrons to these hybridized orbitals and from co-blend or coordinate bond यह जो CN-Science है बच्चो यह क्या करेंगे यह अपने loan-proof electrons इनको hybridized orbitals को दे देंगे और जब यह hybridized orbitals को पर electron दे देंगे, तो bond बना लेंगे, अब इस पूरे कहानी में, Fe CN-O6 मानस 3 में, क्या क्या आपको मिला देखो पहली बात आपको यह मिली कि इस कहानी में D2 SP3 hybridization इसका हुआ इस compound का, दूसरे जब D2 हुआ तो इसका हमने बला Inner Orbital Complexes, Inner Orbital Complexes क्यों बोला, क्योंकि यहाँ पर बच्चो क्या कर रहा है, यहाँ पर यह अंदर का D orbital यहाँ पर यूज कर रहा है Inner Orbital हुआ इसमें देखो, वन एंपेल एक्टोन इस परसेंट, that's why इस पैरा मंगनेटिक नेचर क्या हो गया, यहाँ पर यह पैरा तो एन बराबर क्या होता है, नमबर आफ अंपेल लेक्टोन, तो रूट वन, वन प्लस टू, तो थ्री हो जाएगा, तो रूट थ्री, तो मियू बराबर आपको रूट थ्री मिल जाएगा तो डी तू, एस बीदरी हवरेश्य इन पेरा मंगनिटिक नेचर, ऑक्ता हैडल कॉम्प्लेक्सें आपका, तो डी तू, सभी तू, वो कौन से होंगे, हमारे ऑक्ता हैडल होंगे, ऑक्ता हैडल मिल जाएगा, पूहीं, क्लियर पाइंट आपको मिल रहा है, ऑक्ता है, क्ता थोटन दिखेश रहे आपको यह यहां पर अंप्र अंपलते हैं वो इसा और मुलते हैं और उसक्वेश्वल में जाता है विसको है तो स्क्वेर प्रमिडल अकेल है तो हम इसको भूलेंके स्कुर प्रमिडल यहाँ आ रहा है इन सब को हम अप्टाइडर बोल दिया इन दोलों को हटा दो कि यह और यह तो क्या बन जाएगा स्कुरेड प्लेनर हो जाएगा है ना कॉंप्लेक्स हमने बताए थे आपको तो इस ताइप से बच्छों यह से कंड हमारे पास आ रहा है इसको उतार लीजिए फिर अपन सब्सक्राइड थर्ड इग्सांपल में क्या देखते हैं अपन यहां पर एंफी सी एन हुल 6 और हो जाएगा अमारा माइनस फॉर अभी मैनस सी था नेक्स एंग्स इंपल आ पास आ रहा है एंफी इस इन फोल जाएगा यह एंड माइनस फॉर थर्ड इजंपल इस पर रवन स्ट बराबार माइनस 4 तो वरभे जाएगा प्लस टू तो अक्सिडिशन स्ट हमें मिलेगी फ्लस 2 फ्लस टू अग्सिडिशन स्ट हमें मिली यह तालियों का आपने आपन क्या करेंगे याप पर अरन सक्टिव गर्मन फिकोनिकोजल है अच्छान कोडिट कंपाउंड कौन सा को बताओ तो तो सा कॉटिनेट कंपने का के फोर माइनस फोर है माइनस फोर तो एफी सीन होल शिक्स जो आप इसको अलगर होगे प्राइमरी बिलैंसी को तो प्लस फूर एंड माइनस फोर हगा तो यह वाले जो कॉंपलेस्ट कंपाउंट था उसी का एफ इसी नौल 6-4 बना था आयरन का आप जानते हैं 26 होता है लेक्ट्रोनिक कन्फिकेशन 3D6 & 4S2 26 अटॉमिक नंबर लेक्ट्रोनिक कन्फिकेशन 3D6 & 4S2 अब इदी अपने यहां पर फी प्लस टू की रूप में हम ले रहे हैं इसको तो टू एलेक्ट्रों सार्मूब इस अर्बिटल विकाव से अनर्जी अफ़ाइस अर्बिटल इस लोबर दें दी अर्बिटल 3D अर्बिटल से हम दो एलेक्ट्रोन को निका लेंगे क्योंकि इनकी जो उर्जा होती है सब्सक्राइस कक्षक की वो उर्जा डी कक्षक से कम होती है एफी प्लस टू में हो जागा मात 3D6 4S0 4P0 हो जाएगा हमारा अब यहां पर साइनाइट जो रहता है इससे स्ट्रॉंग लेजेंड चूंकि सीन माइनस इस स्ट्रॉंग फिल्ड लाजेंड हैंस पेरिंग इस ओकर पेरिंग यहां पर होने वाली है तो हमरा डी हो गया डी पर कितने हो गया हमारे 123455 शिस इलेक्ट्रों सा बढ़ दिए 123456 इलेक्ट्रों सा अपने बढ़ दिए 4S हमारा खाली है 4P भी हमारे खाली है अब जैसे सानाइट माइनस साइंस बच्चों इसके पास में आएगा एनर्जी बढ़ेगी यहां पर पेरिंग शुरू हो जाएगी और जैसी पेरिंग शुरू हो जाएगी तो यह यहां पर ऑर्विटल खाली मिलेंगे 123455 कि दो एलेक्ट्रों दो पहले से थे यहां पर एक लेक्ट्रों यहां का गया चार हो गए तोटे लेक्ट्रों देगिए 6 हैं यहां पर 24 और 26 हो गए पेरिंग हो गई यह एलेक्ट्रों यहां पहुचा यह पहुचा यह पहुचा यूगे 2MT of D D की आपको 2 खाली रिक्त कक्षक मिल गए 4S भी आपका खाली है और यहां पर होने क्या बाला है बच्चों होने यह बाला है यहां पर कि जो मिलेंगे और संक्रित कक्षक बनाएंगे तो 2D के मिले तो यह बाला है और प्सवाल कु ख्ला पर यहां पर इसा क्यों होँआ एसा क्यों हूँआ क्यों होँआ क्यों होकि हाप जो हमें शेहीं आपटल मिलें 4D क्यों नहीं मिला क्योंकि साइनाइड आए से हमें 6 जितने यहां पर लाइजेंस होंगे उत्रहीं एम्टी आप्ड़स आपस पर मिक्स अप होंगे यह बैले समान टेरी के पाइंट से हमने लिखे हैं उसका यहां पर यूज हो रहा है तो हमने यहां पर सिक्स सेम एनर्जी लेबल के आपड़स आपको मिलगे 123456 अब जो साइनाइड है मानस वो क्या करेगा अपने लोन पर लेक्टॉंस देदेगा और जैसी वो अपने लोन पर लेक्टॉंस देदेगा तो यहां पर बनने वाले हैं कोबलेंट और कॉडिनेट वॉन जिसको आप क कई आहें से आप भरी हुए थें जयाता तो इस परकाश से आपने इस में क्या देखा इस में धरती डी इले ट्याम होगा इस कम्पलेक्स में आपने देखा है कि हम लोग स्पिन कोंप्लेक्सलिभी बोलेंगे लोग स्पिन क्योंकि यहाँ पर आप झानते हैं कि यह ऺज्ट और लेक्टान से प्लस आप कि तरब का दूसरा ती तरब कमेंगा ऐंटी क्लती डिर टार आपने पड़ाइवा कि एक नट्राइश टैंस्aghetti मेंले यृट्टी दालड़ ग्दोनों अपश्या हो जाएंगे तो दोनों अपस Present magnetic moment को cancel कर देंगे spin आपस में cancel हो जाएगी this is when all paired electrons are percent in the complexes so then that complex is a low spin complexes hence it is called low spin complexes because all paired electrons are percent यदि इस जटिल के अंदर बच्चो सारे के सारे जो हैं वो युगमित electron आपको मिलेंगे युगमित electron, paired electron युगमित electron मिलेंगे तो हम इसको निम्न चक्रन जटिल कहेंगे low spin complexes means निम्न चक्रन जटिल diamagnetic means होता है प्रती चुम्ब की है octahodal means होता है अस्टोफल की है तो यह यह आप हिंदी में भी होता है pairing और युगमिन हो रहा है strong field legend का मतलब होता है परवल छेत्र सलगनी परवल सलगनी यह है ठीक है उनको हमने याद करवा दी आपको trick आपको दे दी है third point आपको complete हुआ चलो coordination number 6 का अगला example हमनों लेने वाले हैं वो है COCN whole 6 minus 4 मिटादू में इसको चलिए अगला example हमारा हमें मिल रहा है COCN whole 6 minus 4 CO यह आपके notes बनते जा रहे होंगे copy में ठीक है तो हमारा जो अगला example हमें मिलने बाला है वो है हमारा COCN whole 6 and minus 4 में इसे कहाँ का complex होगा यह यह होगा K4 COCN whole 6 होगा primary frequency 4 plus इसलिए 4 minus ठीक है नाम क्या होगा इसका legend का नाम है पीस नाम potentium ठीक है क्या नाम होगा potentium hexacenide cobyte 2 oxidation state इसका 2 हमें मिलने बाला है कैसे मिलेगा X minus 6 cn का minus 1 होता है that equal to minus 4 तो X बराभा minus 4 इदर गया plus 6 minus 4 plus 6 that equal to plus 2 तो इसका यहाँ पर oxidation state is 2 आपको यहाँ पर मिलेगी जब अच्छों आपको oxidation state यहाँ पर 2 मिलेगी तो आपने इस टैप से oxidation state निकाल ली है तो आप क्या करने वाले हैं अब आप यहाँ पर यह करने वाले हैं आपर इसमें आप क्या करने वाले हैं इसमें आप यह करने वाले हैं कि आखिर इसका हैं पर case types होगा सक्टिव कर्मन फीको 21 22 23 24 25 26 and 27 27 is the atomic number of this cobalt cobalt the atomic number 27 3d7 and 4s2 is the electronic configuration इसका electronic विन्यास में मिल रहा है 27 atomic number cobalt का सक्टिव कर्मन फीको निकोजल आपको मैंने याद करवाया बच्चो तो 3d7 4s2 को वाल्ट का oxidation state यहाँ पर प्लस 2 हम क्या करने वाले हैं दो electron है से निकलेंगे तो इसका हो जागा 3d7 4s0 4p0 आप जानते हैं cyanide is a strong field legend cyanide cn-ion is a strong field legend means pairing is soccer यह है तो वह pairing होगी यह दि पेरिंग करना पड़े तो पेरिंग करेंगे एदि आउर्ड़ेटी दी आर्बिटल खाली पड़े होंगे तो पेरिंग यह जूरत नहीं होगी तो पेरिंग नहीं होगी वह डिपेंड करेगा इस बात के ओपर जब सम्कॉंप्लेस को देखेंगे 1234567 बढ़ी है 1234567 में इस पेरिंग यहां पर होगी साइन इस पास में आएगा यह लेक्टोन यह जाके पेरिंग कर देगा जैसे हैं आप बच्छों पेरिंग होगी यह पर तो पेरिंग के बाद में क्या बने गए यह पर पेरिंग के बाद में हमें इलेक्टोन से इस पकार से हमें मिलने वाले हैं 12345 टू हो गया फॉर हो गया है ना वान टू फॉर और यह ज़रा गया तो सिक्स हो गया और वन हो ग आपका ट्रीडी आ devoteल्स यह बहर आपके 4S यह बहर एपके फोर पी आज़तों है अबस हैं सीANG से बसक्रवर रहे यहां पर हो चुकिया जब साई मेरे दैंससाँ प्रड़ प्रोच फिर लेकिन यहां पर यह वास्त कर रह है आप यहां पर और वन लेक्टॉन वन पर लेक्टॉन एंड वन बेकेंड डी आफ्टल आफ्टर पेरिंग पेरिंग के पस्चाद आपको एक ही डी आफ्टल मिल रहा है साइनाइट तो यहां पर छे हैं इसको डी आफ्टल की जुरूत है दो एमटी डी आफ्टल चाहिए यहां पर तो एक ही मिल रहा है तो एक मिल रहा है तो इसको यूजल नहीं है इसको भगा नहीं पा रहा है वह कि बजाएं तो फिर क्ये होगा आपका जो 4-d 0 है यह वाले आफ्टल यहां पर यूजल मैं आ जाएंगे तो कितने how many orbitals are used कितने orbital use में आएंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 बाहर के ये 2 orbital d orbital use में आएंगे तो इसका यहाँ पास देखे strong field legend है लेकिन जब एक ही d orbital back end हो रहा है तो उसका use नहीं हो रहा अंदर के इस एक orbital का क्योंकि 6 legend है उसको 2 d orbital चाहिए तो बाहर के 2 मिलेंगे इसको तो hybridation हो जाएगा इसका sp3 d2 जैसे इसका hybridation sp3 d2 हो जाएगा 1, 2, 3, 4, 5 and 6 6 empty orbitals are present जो 6 जो रिक्त कक्षक है यह आपको मिलेंगे cn-1, 2, 3, 4, 5 and 6 यह अपने loan provalectors को दे देंगे तो बच्चों जब यह loan provalectors को दे देंगे तो आप अन्वब करिए कि pairing के पस्चा देदी एक ही d orbital आपको मिलता है दो नहीं मिलते हैं तो बाहर वाला d orbital बोलेगा cyanide strong था pairing कर दी लेकिन pairing के बाद एक ही d orbital मिला इसलिए इसने बाहर का d orbital लिया तो यह सी बाहर का d orbital लिया तो इसमें क्या क्या चीज़ आपको मिल गई यहां पर यहांपे क्या क्या बात ने आपको मिली इसमें आपको जो मिलने वाला है वो मिला इस complex में पहले मिला यहांपर इसमें hybridization मिला और वो hybridization क्या मिला SP3D2 हावेडस से मच्चों मिला SP3D2 दोसी बात पेरा मंगनेटिक है डाय मंगनेटिक एक electron मिला इसलिए इट से paramagnetic आपको paramagnetic मिला ठीक है strong field legend था pairing करी इसलिए low spin मिला एक ही दो electron था low spin मिलेगा paramagnetic मिला new बराबर root 3 हो जाएगा root n, n plus 2 अभी बताए मैंने आपको ठीक है और low spin इसमें मिलने वाली क्योंकि एक ही दो unfit electron ज़्यदा spin होने रही है पेरिंग होगी थी इसलिए तो यह सारे पाइंट है आपको सी ओ सी एन होल 6 मानस फोर मिले और बिलेंस बांटीरी हमने अप्लाई करी तो नेक्स अपन आगे का compound पर अपन चलते हैं बच्चो यह आपने लिख लिए उसको उतार लिजिए फिर नेक्स नेक्स कंपाउंड हमारे पास आने वाला है नेक्स कंपाउंड बच्चो जो हमें मिल रहा है वो है अमारे पास वाने वाला है वो nitrogen नेक्स थरी वह जोड़ा होगा और यहां पर मायनस और यहां पर बनाऊंड यह था जिससे आपने यह कटायन आपने लिया सक्टिव कर्मन फीको नी कोजल निकल का अटामी नमबर सक्टिव कर्मन फीको नी कोजल यह आपको याद 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 and 28 अटामी नमबर 28 निकल हमने लिया 28 अटामी नमबर 3D8 and 4S2 हुआ इसका अलेक्टोनिक इसका ऑक्सिडिशन स्टेट आपको 2 मिल रही है, 0 होती है X प्लस 0 बराबर प्लस 2 तो X बराबर प्लस 2 हो जाएगी प्लस 2 में हम लेंगे 2 इलेक्टोनिया से निकल जाएगे तो 3D8 हो जाएगा 4S0, 4P0 हमें मिलेगा हम जानते हैं कि अमोनिया इसे strong legends हमें काम करता है तो आमोनिया कहीं कहीं पर weak legend की रूप में काम करता है वो भी हमने आपको बताया हुआ है उसके भी example हम देखने वाले हैं अब यहाँ पर 1, 2, 3, 4, and 5 D8 हो गया 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, and 8 हो गया जैसे आमोनिया ने यहाँ पर काम किया यहाँ पर strong legend के रूप में हमोनिया exact as a strong field legend तो यहाँ पर पेरिंग कर दी इसने अब आप यहाँ पर भी क्या देख रहे हैं 1, 2, 3, 4, and 5 2 हो गया 2 हो गया 2 हो गया 1D आप्टल is empty तो जब 1D आप्टल यहाँ पर 3D में यह आपका 4S है यह यहाँ पर आपका 4P है 0 है तो इस डी आप्टल का कोई यूज है क्या हमारे लिए six legends के लिए coordination number six के लिए इस एक डी आप्टल का कोई यूज नहीं जैसे पहले हुआ था जब इसका कोई यूज नहीं है तो यह सब पड़ा रहेगा पेरिंग जरू उसने कर दी है लेकिन खाली पड़ा हुआ है 2p के बाद 40 आप यह नहीं बूल सके पैरिंग नहीं करेगा वैरिंग तो करेगा स्चान फील्ग में कम कर रहा है तो पैरिंग तो स्की हो नहीं है ठीक है तो हम लोग क्या करेंगे बच्चो हम लोग यहां पर सिक्स लेंगे देखिए वान और यहां पर यह दो पी के तीन और दो डी के सिक्स लाइजेंट्स हमने ले लिए तो हाइबरेशन हो गया स्पी 3D2 3 प्लस 2 5 प्लस 1 6 अब यह 6 हमने ले लिए 1 2 3 4 5 और 6 अमोनिया अपने लोन पर लेक्टाउंस को हरे एक परते किसका स्पी 3D2 हाइबरेशन में और विटल में दे देगा और जैसे देगा तो बना देगा कोडिनेट बॉंड और कॉडिनेट बॉंड से जगबंद है अब आप इस में वह करिए इस कॉम्प्लेंस के अंदर जो भासंज मेरी इसलिए तो यहां पर सभी 3D2 नेचर आपको मिलने वाला है यहां पर लिख लिजे सभी 3D2 में चला गया यह मंगनेटिक हो गया और जब दाइम मंगनेटिक हो गया तो मु बरापर यहां पर जीरो हो तो इस पगार से बच्चों बैलेंस बन्ट क्योरी हर एक एक्जामपल में आप लगाते जाते हैं एक्जामपल में और आपको पता चलता रहाता है कि वो डाय मेंगनेटिक है उसका है और इसके उपार जैई में कोशन आते हैं वह कॉंप्लेक्स दे देंगे तुम्हें और और नेट्स उक्जामपल अचेक्जामपल हों लेते हैं है यह नैक्स एक्जामपल हमारा crh206 प्लस ट्री हमारे एक्जामपल में मिल रहा है मिताधू में आप को हमेशा रही है आप कर right here sorry for Alle में नə act ऑब आगे बंढ़ना है आपको लिए नीस चम्पल जो मेरे पास आ रहा है ओओ नेक्स इड्समपल मेरे पास आ रहा है क्रूमियम का एक सी यइज़च्टू हो मिका है और स्थी और स्थी एग्जाम्पल का रहा है 120 मेरे पास 58 ए एक्सटोन से अब जो बन्ट रहा है इसका कॉडिनेट कॉंप्ले sanction सह 번ना चाहिए प्लस 3 तो निगेटिव बला लेंगे तो CR H2 whole 6 and यहाँ पर CL3 होगा यह माइनस और यहाँ पर प्लस 3 आपको मिल जाएगा ठीक है बच्छों क्रोमियम का यहाँ पर oxidation state प्लस 3 कुंग यहाँ पर 0 होता है तो प्लस 3 हो जाएगा यहाँ पर तो हम क्रोमियम का अटामी नंबर देखो 24 हमारे पास तो क्रोमियम का 24 मतला हम 3D5 4S1 लेते हैं याद है आपको D-Optalist में हाफिल्ड हो जाएगा तो इसलिए 3D5 and 4S1 इसका electronic configuration आपको मिलेगा तो बच्छों यहाँ पर क्रोमियम 24, 3D5, 4S1 आपने देखा तो यह क्रोमियम में हमारे पास 24 है 3D5, 4S1 बनेगा अब अपने इदिए आपक क्रोमियम प्लस 3 के रूप में हम करें तो एक लेक्टोन यहाँ से निकालें दो यहाँ से निकल गया तो यह हो जाएगा हमारा 3D3, 4S0, 4P0 एक, दो, तीन, चार और पांच तीन लेक्टोन से यहाँ पर है औरेड़ी यहाँ पर आप यह देख रहे हैं कि दो और्पडेल आप वो खाली मिल रहे हैं वाटर इस वीक लाजेंड तो वाटर क्या हमारे पास H2 H2 is a वीक फिल्ड लाजेंड हमें मिलता है no pairing is ochr बहुत simple हमें मिलने वाला है simple हमें कि मिलने वाला हैं आपर simple हमें यह मिलने वाला हैं हापर कि pairing हमें होने वाली नहीं है तो दो electron, दो तीन पास आपार चुँक्कि हमें 6 हैं ना यह आपके यहाँ पर मिल जाएंगे यह हो जाएगा आपका D2 SP3 ठीक 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो आपके यहां पर water molecule अपने lone pair electrons को यहां पर दे देंगे और जैसे 6 देंगे 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यहां पर बन जाएगा coordinate और cobrant bond तो hybridization इसका मिलने बारा है आपको D2 SP3 और D2 SP3 है लेकिन unpaid electrons तीन, इसलिए यह हो जाएगा हमारा paira magnetic तो paira magnetic हमें मिल जाएगा high spin हमें मिलेगा क्यों क्यों कि 3 है और 3 है तो मतलब 3 का मतलब क्या हो जाएगा 3 का मतलब यह हो जाएगा यहांपर high spin है 3 हो जाएगे तो root 3 plus 3 plus 2 mu बडाबर root n n plus 2 मिस रूट 3, 3 प्लस 2, 5, यह हो जाएगा आपका रूट 15 D2S P3 हाबराशन इस कॉम्पलेक्स का, यह से निकाला हमने इनर में इसको पेरिंग की जुरत में बड़ी वीक लाइजेंट था दो अर्डी परजेंट थे यहां पर, एम्टी ऑप्डल्स फटक से हमने आप उसको ले लिए और हाबराशन बना दिये, तो इस पर का सी हाबराशन खतम होता है, बच्चों इसका क्या स्ट्रॉंग वाले में भी ही चीज होगी के नहीं होगी दो अधिक साथ्सप्षन जहां पेरिंग होगी या नहीं होगी परेउट नहीं होती है incident इसलिए सक्सी वह ले रहे हों स dép्टला बहुत इंस आने वाला है 6 सिक्स वाला हमारे पास इंपोर्टेंट है सिक्स को एक्जामपल उस एक्जामपल में हमने लिया है सी आर एनस थरी होल सिक्स एंड प्लस थरी जिसको हम यहाँ पर इस पकार से लिकेंगे कॉंपलेश कंपॉंड इदि हमारा होगा तो सी आर एनस थरी होल सिक्स एंड चील थरी यह माइनस हो गया यह प्लस थरी हो गया इस प्रकार से हमें आपको मिलेगा तो अब अपनी यह देखते हैं यहां पर बच्चो कि क्रोमियम हमारे पास 24 क्रोमियम 24 electronic configuration 3D 5 4S1 q विदी अर्बिटल इस हाफ फिल्ड अर्बिटल यहां जाएगा सी यार प्लस त्री के रूप में है यह ऑक्सिडिशन स्टेट एक्स प्लस जिरो प्राबर प्लस त्री एक लेक्टोन यहां से निकलेंगे यह बन जाएगा 3D 3 4S 0 एंड 4P 0 थ्वाध्यां से देखिए का आप यहां पर 1 2 3 1 2 3 4 & 5 एक दो और तीन लेक्टोल्स 4S में एक खाली पी में आपर तीन खाली यह आपडल बच्चों आपसे मिल जाएंगे जो खाली अर्बिटल है अम्होनिया ऑपर स्टां मिल जाते हैं यहां पेलेस्ट तोरी यह बत लूंड है प्यर्शन के मैंनि क seventeen निफेर्म निक्र्टान तो विए सब्सक्क्राइब इसलिए हमारे पास CFT आती है crystal field theory ठीक है? यहां से उसका जनम होता है crystal field theory का तो बच्चो इसलिए आप इसको exception के रुपे balance bond theory में जो exception है crystal field theory उसके exception को दूर करती है तो यहां पर यह तीन अनपेल एक्टॉंस हमने दे दी है यह हमारा हो गया d2sp3 2dk 1s और 3p और mixed together 1,2,3,4,5 and 6 यह ammonia अपने लोन पर लेक्टॉंस को इसको देते हुए और इस पकार से हमारे पास ammonia ammonia अपने लोन पर लेक्टॉंस देते हुए अपना covalent या coordinate bond बनाते हुए और 3N पर लेक्टॉंस यहां पर 3D में होते तो यहां पर आपका हो जाएगा d2sp3 it is a paramagnetic dimagnetic definitely it is a paramagnetic nature 3N पर लेक्टॉंस तो आप यह देखते हैं इस exception में यह दि हमारे पास d1 d2o d3o और ammonia license हो तो यहां पर क्या होगा हम यह देखेंगे यह दि यहां पर d5 a d3 तक हमें सामें d2sp3 hybridization मिल जाएगा in coordination no.6 चलिए इस point को भी हम आपको लिखाते हैं पहले इसको लिख लिजे पर यह लगा पाइंट लिखाते हैं उतारीए तो बच्छा आपने उतार लिए इसको अब अपन इसमें कुछ points हम लोग यहां पर लिख लेते हैं special points जिससे आपको फायदा होने वाला है special points क्या होंगे special points बच्छों यह रहेंगे कि अपन d और के electrons को देखें और strong field और big field legends को देखें और उसके इसाब से हम बात करें जैसे d में 1 lektron, 2 lektron, 3 lektron है तो चाहे हमारा 1, 2, 3 है यदि हम strong field legend यदि हम लेते हैं और big field legends हम लेते हैं तो हमेसा आपका d2, sp3 hybridization ही बनेगा और वो paramagnetic होगा मतलब की number 1 पे यदि आपका d1, 2, 3 d after में 1 lektron, 2 lektron, 3 lektron है तो जो hybridization आपको मिलने वाला है वो d2, sp3 अभी अपने देखा था 3 n पे lektron मिल गए थे d2, sp2 होते हैं तब भी वही एक हैं ये it is applicable for coordination number 6 इतो हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि उसमें coordination number 6 होना चाहिए ये दि हम second बात करते हैं कि d after में 4 है, 5 है 6 है और 7 अर्फडल है तो इसके अंदर ये दि हमारे पास strong field legend है तो हमें d2, sp3 vibration हो जाएगा strong field legend है तो d2, sp3 vibration हो जाएगा और ये दि हमारे पास तो sp3 d2 हो जाएगा अब डिपेंड करेगा उसमें प्यारा मेंगनिटिक एलेक्टरों बचा की नहीं बचा वह आपको देखना पड़ेगा कैसे देखेंगे अपन वह अपन पूरा अभी बना के बताए एक्जांपल ये सामें करना पड़ेगा नंबर थार्ड में हम बात करते हैं तो हमारे पास d8 9 और 10 हो वह तो हम हम पता लगा लेते हैं कि हापड़ेशन कैसे होगा पैरा मगनिटिक डाम लिडिक हमें उसको भर क्यम देख लेते हैं तो यही में में जो कोस्टन से दी आपको मिलेंगे तो हाइबरेशन से आप दो एक अंसर निकाल लेंगे उन दोनों को पेरा मेंगे डाइमेंगे कर लेंगे तो आपको अंसर मिल जाएगा डी आफ्टल 1-10 में इलेक्टोंस भरेंगे 1-2-3-4-5-6-7-8-5-10 तो एक इन जन्रल हम इस बात को कॉडिनेशन डिजए अप्लाइए एप्लाइए फोर कॉडिनेशन नमर शिक्स कंपाउंड्स के लिए अप्लाइए होगा और आप देख लेंगे ठीक है बच्चो चलो अब एक हम एक पाइंट जो हमने आपको बताये था कि जो आमोनिया तो आप जानते हैं कि कि आमोनिया इस अलवेश एक्ट एस स्ट्रॉंग लेजर्ड लेकिं यहीं आमोनिया कहीं जगे पर एटिश्चट देश्यघ्य लेजड़ेंड कहां पर करमन फीको मैंने बताया था कि आमोनिया एस इस पांट को और दुबरा लिकेंगे एक्ट एस एज से भीड फिल्ड ले सुपर प्लस ड्वी आपका हो जाएगा करमन फीको करमन कर मींस क्रोमीन बच्चों मैंगनीज एमन प्लस-टू एफी प्लस-टू एंड कोवाल्ट प्लस-टू करमन फीको तो करमन फीको में मुनिे शैक्ट एंजेए वीड फुलाइभ लइजएंड कि मतलब की पेरिंग नहीं होगी उसका एक एक जामपल इदि आपने उठाते हैं मैं यह दिया मद्धें मनेस्ट री एल एक्जामपल एमेन और एस थी होल से कोडिनीस नमबर सिस की बात और रही है और प्लस टू यहां पर हमें मैं मन प्लस टू में चाहिए मतलब यह कंपाउ होगा हमारा में एन एस त्री हो शिक्स एंड यहाँ पर होगा हमारा सील टू जब आप इसको तोड़ेंगे तो माइनस वन और यहाँ पर प्लस टू मी जाएगा आपको बच्छों मैंने आप बताया मैंगनेज का में टावा देखो 25 अटामी नंबर तो इसका एलेक्ट्रोनिक अन्फिगरेशन 3D 5 & 4S2 हम यहाँ पर मैंगनेज यहाँ पर प्लस टू कर रहे हैं मतलब दो एलेक्ट्रों हमने आशा निकाल दिये तो एलेक्ट्रोनिक 2, 3, 4 & 5 फाइव लेक्ट्रोंस अंब भर दिये बान तू थी फॉर & 5 एलेक्ट्रोंस भर दिये यह पर आस में अमरा जीरो है और पी में हमारा यहां पर तीन लेक्ट्रोंस हमने भरे तो बच्छों क्या देखेंगे अपन यहां पर कि हमेनी अमोनिया यहां पर पास में जा है आप दिमाब में होगा अमोनिया पास में जा रहा है तो पेरिंग कर लो और बना दो लेकिन अमोनिया इस एक लाइजेंड इन करमन फीको फिर से बछोषुन से रिक्acher से की वो मेरा लड विट्फण चैनल में जाकर दो में जिजिन बच्छो ने ब्छों अभी तक नहीं किया है वह ब्लॉक के लिए जिन बच्चो में से नहीं करहें हैं छोलत के लिए और आप जानते हैं सब्सक्राइब कर लेंगे और जिन बच्चों ने मैटलर जी के नेम अब दोर से लाइस नहीं किया वहां कर लेंगे बहुत सब्सक्राइब करते जाएंगे अभी साइद केनी जारो रेक्शन भी आने वाली है लोल आ चुका है कन्वर्संस वहां पे डले हुए है वह सब और आगे आपको अभी जैसी रेक्शन कंप्रिट हो रही है वहां पे हम कन्वर्संस आगे बढ़ते जाएंगे तक यह आपको प्रॉलम ना जाए ठीक है बच्च कर्मन फीको निकोbahn यह को बताया और वही में कुर्मन करिंग के काम करेंगे मतलं इसे पेरिंग नहीं होगी तो पैरिंग नहीं होगी बच्चों बताओ तो यहांर दो च्छे जय इसका अपर क्या करेगा वो SP3D2 और जब SP3D2 यहां पर बन जाएगा तो हम मिल जाएगा 12345 and 6 123456 123456 यहां पर हमें मिल जाएगा और जो ammonia है यहां पर जो ammonia है वो 6 ammonia molecules यहां पर जाके जुड़ जाएगे ठीक है जैसी यहां पर जुड़ेंगे तो इस गिपस आस लोन पर लेक्टॉंस और जब यह लोन पर लेक्टॉंस यहां पर दे देंगे तो यह compound बन जाएगा हाबरेशन हो जाएगा SP3D2 इसका हाबरेशन हम बोलेंगे हाबरेशन हमारा हो गया SP3D2 और इडिज ए पैरा मगनेटिक नेचर इसलिए हम इसको बोलते है हाइ इस्कों कॉंप्लेक्स कॉंप्लेक्स sauce हाइ पिन kompleksliamo ऊके तो यह यहां पर यह जो पहला कंपाउंड तो यह आपने बोला कि मैंगनीज में वीग लाइजेंट है तो इस पकार से उसका बैलेंस बांट थोरी लगेगी और आपको ये कमपॉण्ड मिला आप इसको उतारीए फिर अपन सेकंड कमपॉण्ड में चलते हैं बच्चो सेकंड कमपॉण्ड अपन एफी का उठा लेते हैं अपन सेकंड कमपॉण्ड में काम करता है पिर से तो मुझे पता नहीं जूरूत नहीं है मैंगनीज 25 अटामी नंबर 3D5 4S2 दो इलेक्टरॉन निकाल दो 3D5 बना 4S0 4P0 4D0 D5 में इलेक्टरॉन बर दिये SP6 थे हैं यहां पर तो 6 काहबरेशन हो गया 3, 2, 5, 6, SP3, D2 अम उने अपने लोन पर अक्रन दे दिये यहां पर हमने को के बले यह दिमाह में रखना है कि पेरिंग नहीं होगी किसमें पेरिंग नहीं होती है 3 में कर्मन फीकों में ठीक है चलिए बढ़ा दूँ बहुत बढ़ी है अभी ज्यादा हंसी नहीं आ रही है क्यों इन बाहरों सचिन कल से फूल नहीं उतरे इन बाहरों सचिन कल से फूल नहीं उतरे नशा हुआ गली में अमूनिया पीकर इन बाहरों सचिन कल से फूल नहीं उतरे नशा हुआ गली में अमूनिया पीकर इंडिपेंड होगे कनाडा और कॉलंबिया चलिए सेगंड एक्जामपल जिसमें अमोनियर वीक लेजेंड में काम करेगा F.E.N.S. 3 होल 6 एंड हम कर देंगे यहाँ पर प्लस 2 इसका बच्चो कॉंप्लेक्स कौन सा बनने वाला है इसका कॉंप्लेक्स बनेगा F.E.N.S. 3 होल 6 और यहाँ पर हो जाएगा C.L.2 यह यहाँ पर माइनस चार्ज और यहाँ पर प्लस 2 हो जाएगा अब देखिए आइरन को अपन देखते हैं 26 है यदि हमारे पास आइरन 26 है तो यह हो जाएगा 3D6 4S2 ठीक है जब हम आइरन यहाँ पर प्लस 2 के रूप में लेंगे S के लेक्टोन निकल जाएगे तो यह हो जाएगा 3D6 4S0 and 4P0 D6 का मतलब यह हुआ 1,2,3,4 and 5 तो यहाँ पर 6 लेक्टोन से हम भरेंगे यह यहाँ पर 5 लेक्टोन यहाँ पर 6 S पर यहाँ पर खाली P पर यहाँ पर खाली काईदे से अमोनिया is a strong legend but in Fe plus 2 जब Fe plus 2 के चार्ज में होता है तो यह वीक लेजेंड के रूप में अमोनिया वर्क करता है तो यहाँ पेरिंग नहीं होगी तो यहाँ तो 6 है तो यहाँ पर 1,2,3,4 मन्स 4D के आर्पिटल यहाँ पर इन्वाल्फ हो जाएंगे 1,2,3,4 and 5 तो दो आप यहाँ पर इसके आर्पिटल ले लिजे देखिए S का एक ले लिए आपने S के बाद में S के बाद में आपने यहाँ पर 2 S के यहाँ पर ले लिए तो जब आपने S के यहाँ पर ले लिए 1,2,3,4,5,6 तो यह हो गया आपका SP3D2 यहाँ पर आपने ले लिए 1,2,3,4,5 and 6 अमोनिया अपने लोन पर लेक्टॉंस को यहाँ पर देगा और हाबिडेशन हो जाएगा SP3D2 मिस यहाँ पर high spin complexes बनाएगा यहाँ पर SP3D2 हाबिडेशन वीग लाजेंड में काम कर रहा है 1,2,3,4 and पर लेक्टॉंस यहाँ इसे paramagnetic ठीक है इसको आपको ध्यान रखना है and high spin पर जाएगा high spin complexes ठीक है बच्छो तो इस पकास से यहाँ पर chromium हो गया manganese हो गया iron हो गया प्लस टू एसे ही दिया आप कोवाल्ट लेते हैं तो कोवाल्ट का भी आप ले सकते हैं इसको उतारिए मैं कोवाल्ट का करके आपको बताता हूँ CUNS 3 whole 6 प्लस 2 के रूप में केसे कोवाल्ट यहाँ पर करेगा केसे यह complex बनाएगा मिड़ा दू मैं चलिए अब कोवाल्ट के बारे में जब आपन बात करते हैं बच्चो तो कोवाल्ट केसे बनाएगा यहाँ पर तो कोवाल्ट यहाँ पर इस टाइब से बनाता है कोवाल्ट CUNS 3 CUNS 3 whole 6 और आपने बोल दिया प्लस 2 प्लस 3 नहीं बोलना है कोवाल्ट प्लस 2 और अमोनिया है तो भी लाइजेंड के रूप में काम करना है इसको इसका complex कोंसा बनेगा CUNS 3 whole 6 and CL2 यह CL दिया आपका माइनस 1 और यहाँ पर प्लस 2 के रूप में अलग हो जाएगा कोवाल्ट देखिए कोवाल्ट का उक्सिद एटामी नंबर इस 27 स्क्टिव कर्मन फिको निकोजल 3D स्रीज 27 का मतलब हुआ बच्चो 3D 7 and 4S 2 ठीक है कोवाल्ट में यहाँ पर क्या करते है कि हम यहाँ पर CO प्लस 2 ले लेते हैं तो दो लेक्टोन यहाँ से निकाल दीजिए 3D 7 4S 0 हो जाएगा यहाँ पर आपको 4P 0 मिलेगा और यहाँ पर 4D 0 मिलेगा अब यहाँ पर बच्चो D 7 है 1 2 3 4 & 5 मैं समने लेक्टोन पर है 1 2 3 4 5 6 & 7 लेक्टोन हमने भर दी है S में कोई लेक्टोन नहीं है बच्चो O 4P हमने लिया तो यहाँ पर कोई लेक्टोन नहीं O 4D में भी 1 2 3 4 5 में कोई लेक्टोन नहीं अभी जो अमोनिय है जब इसके पास में आएगा तो पेरिंग करना चाहिए पेरिंग है दी वो करता है यहां पर यहां से यहां पर लेक्टोन चला आता एक अधन पर लेक्टोन एक अधकेंट और्फिटल रहे जाता लेकिन कोवाल जब प्लस टू के साथ होता है तो फिल्ड लाजेंड की समान काम कर रहा है नो पेरिंग इस होका तो यहां पर क्या होने वाला है सिक्स लाजेंड से तो 123456 यहां पर जुड़ जाएंगे और यह आपको क्या बना देंगे SP3D2 तो आपको बच्चों यहां पर क्या बन जाएगा SP3D2 123456 तो यहां पर जो अमोनिया है 1, 2, 3, 4, 5, 6 यह अमोनिया अपने लोन पर लेक्टॉल्स को यहां पर दे देगा वैन दीज गिवस लोन पर लेक्टॉल्स तो इस हाविडाइस्ट और तो इसका हाविडेशन क्या होने वाला है तो बच्चों इसका हाविडेशन हो जाएगा आपका SP3D2 पहली बात दूसरी बात यहां पर यह पर पैरा मडिक नेषर होगा क्या हो जागा यहां पर पैरा मडिक नेच रो जागा ही है क्योंकि आपर 300 एलेक्टॉन सा परसेंट यापर 300 एलेक्टॉन से मिल रहे हैं इसलिए पेरा मगनेटिक निचर हो जाएगा ठीक है पेरिंग नहीं हो रही है यहां पर तो इस पकार से आपने आपर यह अनुभब किया कि कि अमोनिया इस एक्ट एज बीग फिल्ड लाजेंड इन कर्म फीको ठीक है बच्चो तो मैं ही समझता हूं कि इतना आप इसको उतार लीजिए फिर अपने यहां पर देखते हैं इसको उतारिए तो बच्चो यह होगे हमारा कॉडिनेशन नंबर सिक्स कंपाउंड का हमारे एक्जांपल्स हो गए अब कॉडिनेशन नंबर फाइब और कुछ कोशन्स जेही के छोटा सा एक वीडियो मैं आपको देदूंगा ठीक है उस वीडियो को अपन देख लेंगे जिसमें कॉडिन कोडिनेशन नंबर फाइब होगा और कुछ जेही के कोशन्स होंगे तो यह वाला वीडियो यह वाला अपन लेक्ट्ट्र करते हैं लक्ट्र नमबर फॉर्टिन में ताकि बेलेंस बांड टेख गेए अटवांस के कुछ कोशन ले लेंगे अपन और कॉडिनेशन नंबर फा है और आपका cft थोड़ा सा लंबा चलेगा थोड़ा बहुत और आइसोमरिजम का खतम है यह आपका बैले स्वांट थेओरी हो गई आपकी जोकर सब्सक्राइब आपना इपसी नॉमन क्लेचर ले लिया था अब बैले स्वांट थेडिया आपको अब आपन ले लेंगे cft और cft के बाद मैं आइसोमरिजम यह कोडिनेंट कंपाउंट्स के इन में से कॉश्मस आते हैं थेंक्यू बिनिमाच आला फी यू